Namskar dosto main mandeep sharma आपका टेक में स्वागत करता हूं। दोस्तों, जब आप अपने chrome browser को अपने mobile के play Store में जाकर अपडेट करने की कोशिश करते हैं तो दोस्तों वहां पर कुछ देर प्रोसेसिंग चलती है और प्रोसेसिंग चलने के बाद दोस्तों अपडेटिंग अपने आप कैंसिल हो जाती है। यानी दोस्तों आपका chrome browser आपके mobile के play Store में update nahi हो पाता है। तो दोस्तों यदि आपके साथ भी यह problem हो रही है तो बने रहिए मेरे साथ इस Video के अंत तक, क्योंकि आज की इस Video में मैं आपको इसी problem का सॉल्यूशन बताने वाला हूं। तो दोस्तों हम किस तरह से अपने mobile के play Store से अपने chrome browser को अपडेट कर सकते हैं, यह जानने के लिए आपको चलना होगा मेरे mobile की स्क्रीन पर। mobile की स्क्रीन पर जाने से पहले मैं हमेशा की तरह आपसे एक बात जरूर कहना चाहूँगा, यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को नीचे लाल वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर दें, ताकि जब भी इस चैनल पर मेरी कोई नई Video अपलोड हो तो उस Video की नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा देर ना करते हुए जानते हैं कि हम किस तरह से अपने chrome browser को अपने mobile के play Store से अपडेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि हम किस तरह से अपने chrome browser को अपने mobile के play Store से अपडेट कर सकते हैं। दोस्तों उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि जब आप अपने chrome browser को अपने mobile के play Store से अपडेट करते हैं तो किस तरह से यहां पर प्रोसेसिंग चल के अपने आप अपडेटिंग कैंसिल हो जाती है। तो दोस्तों ये देखिए दोस्तों, मैं आ चुका हूं अपने play Store में। दोस्तों play Store में आने के बाद यहां पर मैं सर्च करता हूं chrome browser को। ये देखिए दोस्तों, chrome browser पर आने के बाद मैं यहाँ पर अपडेट पर क्लिक करता हूँ। तो दोस्तों अपडेट पर क्लिक करने के बाद ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर कुछ देर प्रोसेसिंग चलेगी और प्रोसेसिंग चलने के बाद यहाँ पर अपने आप ही यह अपडेटिंग कैंसिल हो जाएगी और ये chrome browser update नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों यही problem यदि आपके साथ हो रही है तो इसका सॉल्यूशन आपको क्या करना है, तो दोस्तों इसके सॉल्यूशन के लिए आपको क्या करना है, इसके सॉल्यूशन के लिए आपको सबसे पहले आ जाना है अपने mobile की सेटिंग में। दोस्तों mobile की सेटिंग में आने के बाद आपको थोड़ा नीचे आना है और दोस्तों नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर ऐप मैनेजमेंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपके mobile में दोस्तों ये ऑप्शन एप्लीकेशन के नाम से भी हो सकता है और ऐप्स के नाम से भी हो सकता है। तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर ऐप लिस्ट में आपको आ जाना है। दोस्तों ऐप लिस्ट में आने के बाद आपको नीचे यहाँ पर देखना है अपने play Store को। ये देखिए दोस्तों, जैसे यहाँ पर मेरा play Store यहाँ पर है तो दोस्तों आपको भी इसी तरह से अपने play Store के ऐप को यहाँ पर ओपन कर लेना है। दोस्तों यदि आपके mobile की सेटिंग में इस तरह से आपका यह play Store ओपन नहीं होता है तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको बैक आना है अपने mobile की होम स्क्रीन पर और यहाँ पर ये देखिए play Store पर आपको कुछ देर तक क्लिक करे रहना है और क्लिक करे रहने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन खुलकर आएगा ऐप इन्फो का, आपको दोस्तों इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों ऐप इन्फो के ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप इसी तरह के पेज पर आ जाएंगे, जिसमें दोस्तों आपको क्या करना है, जिसमें दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर ये देखिए परमिशंस का ऑप्शन दिखाई देगा। आपको दोस्तों इस परमिशंस के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों परमिशंस के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको देखना है, यहाँ पर ये देखिए एसएमएस और स्टोरेज की परमिशन आपको यहाँ पर दे के रखनी है play Store को। तो दोस्तों यदि ये परमिशन यहाँ पर है तो आपको बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, आपको ऊपर ये देखिए स्टोरेज यूजेज का ऑप्शन मिलेगा, आपको दोस्तों इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों स्टोरेज यूजेज के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्लियर डाटा। तो दोस्तों आपको इस क्लियर डाटा के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों क्लियर डाटा के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ओके पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर ये इसका डाटा क्लियर हो जाएगा। इतना काम करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको बैक आना है अपने मोबाइल की होम स्क्रीन पर। दोस्तों होम स्क्रीन पर आने के बाद आपको यहाँ पर Chrome browser पर कुछ देर क्लिक करना है, ऐप इन्फो पर क्लिक करना है। और दोस्तों ऐप इन्फो के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर ऊपर स्टोरेज यूजेस का ऑप्शन आपको मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज स्पेस का। तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे आपको क्लियर ऑल डाटा के ऑप्शन पर क्लिक करके ओके पर क्लिक कर देना है और इसके डाटा को क्लियर कर देना है। दोस्तों इतना काम करने के बाद अब आपने आना है अपने मोबाइल के play Store में। दोस्तों play Store में आने के बाद अब यहाँ पर आपको सर्च करना है क्रोम को, और क्रोम को सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको अपडेट पर क्लिक करना है। तो ये देखिए दोस्तों जैसे ही आप अपडेट पर क्लिक करेंगे तो ये आपका Chrome browser update होने लगेगा। तो दोस्तों यदि आपका भी Chrome browser update नहीं हो पा रहा था आपके मोबाइल के play Store में, तो दोस्तों आप इस तरह से उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कर सकते हैं। तो दोस्तों यह वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको यह वीडियो कैसी लगी। और दोस्तों यदि आपको कोई क्वेश्चन मुझसे पूछना हो या फिर दोस्तों आपको इसमें कुछ समझ में ना आया हो तो आप मुझे इंस्टा पर डीएम कर सकते हैं। Instagram का यूज़र नेम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।